B.Ed nd year के असेसमेंट फॉर लर्निंग का ये नेक्स्ट टॉपिक है Remedial टीचिंग यानी उपचारात्मक शिक्षण। जैसा कि अभी हमने थोड़ी देर पहले निदानात्मक परीक्षण के बारे में बात करी थी, वीडियो का लिंक आपको ऊपर बेल आइकन में मिल जाएगा। तो उसी से विपरीत आपका उपचारात्मक शिक्षण है। लाइक शेयर सब्सक्राइब चैनल को ज़रूर कर दीजिएगा, अपने दोस्तों तक शेयर कर दीजिएगा जिन्हें इसकी ज़रूरत है सेशन की। I hope you enjoy and love the session. सबसे पहले आपको ऊपर लिखना है आपका Remedial टीचिंग और उसके बाद आपको लिख देनी है उसकी भूमिका। ठीक है, भूमिका जब आप लिखेंगे तो भूमिका बता देते हैं आपको Remedial टीचिंग की। Remedial टीचिंग जो है निदानात्मक उप, जो परीक्षण है उसका विपरीत है एक तरीके से। निदानात्मक परीक्षण में हमने सारी चीज़ें क्या की थी, उसकी बच्चे को जो कठिनाइयाँ हो रही थी उनका पता लगाया था और कहाँ कैसे वो कठिनाइयाँ उनको फेस करनी पड़ रही हैं वो सारी चीज़ें हमने वहाँ पता लगाई थी। Remedial टीचिंग की बात करूँ यानी उपचारात्मक परीक्षण की मैं बात करूँ तो उपचारात्मक परीक्षण चिकित्सा के क्षेत्र से लिया गया है और इसके अंदर जो प्रॉब्लम है उसका सॉल्यूशन किया जाता है। ठीक है, ये सारी चीज़ें भूमिका में लिखनी है आपको। परिभाषा की अगर बात करें हम निदानात्मक ये सॉरी उपचारात्मक परीक्षण की, तो ये एकदम उसके क्या क्या है बिल्कुल उपचार निदानात्मक परीक्षण की भांति है। जिस तरीके से चिकित्सा की जाती है, किसी का इलाज किया जाता है बीमारी का पता लगाकर, वैसे ही ये दोनों हैं। ठीक है, जहाँ निदान के अंतर्गत हमारी कठिनाइयाँ और कमजोरियों का पता लगाया जाता है, उसी के विपरीत हमारी जो Remedial टीचिंग है यानी उपचारात्मक शिक्षण परीक्षण है उसके अंदर बच्चे की जो कठिनाइयाँ हैं किस वजह से हैं, जो कमजोरियाँ हैं वो किस वजह से हैं, उनका दूर करने के लिए उपचार किया जाता है, विधि ढूंढी जाती है। ठीक है, जैसे एक डॉक्टर एक मरीज के जो रोग है उनका उपचार करता है, फिर उत्तम स्वास्थ्य उसको प्रदान करता है, उसी प्रकार से ये भी है। ठीक, इसके अंदर क्या करेंगे, उपचारात्मक शिक्षण का मुख्य उद्देश्य जो है निदानात्मक परीक्षण में जो कठिनाइयाँ और जो समस्याएं जितनी भी दुर्बलता किसी की पता चली है, जो कमजोरियाँ उसकी पता चली हैं, उन सभी को उनका कारण, क्या कारण है उसका पता लगाना। निदानात्मक परीक्षण के अंदर आप सभी ने पता लगाया कि जो उपचारात्मक परीक्षण है उसको इसका सॉल्यूशन कहा गया है। मतलब निदानात्मक परीक्षण में तो क्या था कि भाई बच्चा असमर्थ है, कठिनाइयाँ हैं, उसको बहुत सारी कमजोरियाँ हैं, दुर्लभ हैं, दुर्लभताएं हैं, इन सब का पता लगाया गया और उपचारात्मक शिक्षण उसका सॉल्यूशन देता है। जैसा निदानात्मक में होता है कि भाई उपचार किया जाता है, उसी प्रकार इसमें भी उपचार किया जाता है। तो ऑलमोस्ट कुछ नहीं है, घुमा फिरा के एक ही बात बोली गई है। पहले समस्याओं का पता लगाना, समस्याएं किस वजह से हैं और फिर वो समस्याएं कैसे सॉल्व हो सकती हैं, इसका आ, इसकी विधियां ढूंढी जाती हैं, उन्हें ही उपचारात्मक परीक्षण कहा जाता है। योकम और सिम्पसन जो हैं उनके अनुसार उपचारात्मक शिक्षण उचित रूप से निदानात्मक शिक्षण के बाद आता है।
जाहिर सी बात है पहले समस्याएं पता लगाई जाएगी, उसके बाद ही तो उसका उपचार किया जाएगा। ये योगमैन कहते थे। ब्लेयर और जोन्स के अनुसार अगर हम बात करें तो उपचारात्मक शिक्षण के वास्तव में अगर बात करें तो उत्तम शिक्षण कहा गया है इसे। विद्यार्थियों की वास्तविक स्थिति का ज्ञान प्राप्त करना इसी के अंदर किया जाता है और बच्चे को अच्छी उसकी जो कमजोरियां हैं उन सभी की दशाओं से बाहर निकाला जाता है, अग्रसर किया जाता है कि भाई तेरे में ये कमी है, कोई बात नहीं, हम इस पर काम करेंगे। उपचारात्मक शिक्षण वह शिक्षण कार्य है जिसके अंदर विद्यार्थी या विद्यार्थियों के समूहों का निदानात्मक परीक्षण किया जाता है। उसके अंदर पता लगाया जाता है कि उनके अधिगम में कौन कौन सी कठिनाइयाँ आ रही हैं, सीखने में कौन कौन सी कठिनाइयाँ आ रही हैं और उसका बाद जब वो पता लग जाता है तो उनका निवारण किया जाता है। ठीक है, उपचारात्मक शिक्षण द्वारा जो कमियां हैं उनको दूर करके प्रयोग करके इस चीज़ का और उनको उचित मार्गदर्शन दिया जाता है। ऑब्जेक्टिव्स क्या हैं? ऑब्जेक्टिव्स हैं भाई विद्यार्थियों की जो अधिगम संबंधी जितनी भी दुर्लभताएं हैं, कठिनाइयां हैं, अक्षमताएं हैं, उनको समाप्त करना है, ख़त्म कर देना है। ठीक है, जो बच्चा है उसको जो कठिनाइयाँ कमजोरियां आ रही हैं उनको भविष्य के अंदर एकदम जीरो करना, उन दोषों को दोष मुक्त कर देना, उन दोषों से उस विद्यार्थी को दोष मुक्त कर देना है। उसके बाद दोषपूर्ण आदतों, जितनी भी गंदी आदतें हैं, कुशलताएं हैं जितनी भी, उन सभी आदतों को भी क्या है सही करना, उन्हें उत्तम रूप से सही ढंग से रहना और ये सब सिखाना। जितने भी अवांछित रुचियां हैं उनकी, किसी चीज़ में रुचि है किसी में नहीं है, उन सभी को देखते हुए उसकी जो रुचियां हैं उसके ऊपर उनको आ, हम एक जगह एकाग्र कर दें कि भाई परिचित करवा दें कि इसका ये दृष्टिकोण है, इसका ये है, अगर तुम ये करोगे तो ये हो जाएगा, ये करोगे तो ये हो जाएगा, तो उसको मतलब मार्गदर्शन देना है, उसके लाभ और हानि दोनों ही बताते हुए। शिक्षण से प्रति रुचि उत्पन्न करना, मतलब शिक्षक अपने अंदर भी रुचि पर बना सकता है बच्चे की, तभी बच्चा पढ़ेगा भी। ठीक है, आत्मविश्वास जगाना उस बच्चे के अंदर। उपचारक उपचारात्मक शिक्षण के प्राप्त करने की विधियां हैं कुछ, तो इस तरीके से हैं। क्या क्या विधि हैं? पहली बात तो जितनी भी त्रुटियां हैं उनका याद कदा शुद्ध करना, मतलब वो जो बोल रहे हैं या लिख रहे हैं अगर उसमें त्रुटियां हैं तो उनको शुद्ध कर देना, उन त्रुटियों को, उन त्रुटियों को बता बता के उस बच्चे को अच्छे से लिखना सिखाना, ये सारी चीज़ें हैं। प्रत्येक व्यक्ति के अधिगम संबंधी जितने भी दोष हैं व्यक्तिगत उस पर अध्ययन करना, ना कि समूह में करके और उसको नीचा दिखाना। ठीक है, विद्यार्थियों के जितने भी व्यक्तिगत विभिन्नता हैं उनके अनुसार उनके विभिन्न समूहों को बनाकर विभाजित कर कर उन्हें प्रोत्साहित करना है वहाँ पर और उनको बढ़ावा देना है। उनमें छोटे छोटे समूहों में विभाजित करके उनकी जितनी भी आवश्यकताएं हैं उन्हें पूरा किया जा सकता है इसके अंदर।
कक्षा के विद्यार्थियों के अधिगम में संबंधित जितने भी दोष हैं, कमजोरियां हैं, बुरी आदतें हैं, उनका उपचार करना है, उनके लिए सॉल्यूशन ढूंढना है ताकि वो उन चीज़ों से मुक्त हो जाएं। उपचारात्मक शिक्षण की विधि विविध प्रकार, पहले तो है ना ये फ्लो चार्ट बनेगा यहाँ, ठीक है, और उसके बाद उसमें कक्षा शिक्षा और फलाना धिकड़ा, यहाँ पे ऐसे फ्लो चार्ट बनाना है आपको। कक्षा शिक्षण मतलब क्लास में पढ़ाया जाने वाली जो भी क्लास टीचिंग, क्लास में क्या पढ़ाया जाएगा, कैसे पढ़ाया जाएगा, उसमें उस बच्चे की जो कठिनाइयाँ हैं उन पे जोर दिया जाएगा या नहीं, उसको और अच्छे तरीके से पढ़ाना, उसको सॉल्यूशन साथ देना, ये सारी चीज़ें कक्षा कक्ष में होती हैं। कक्षा कक्ष में कई चीज़ें होती हैं। पहला है समूहगत ट्यूटोरियल शिक्षण, मतलब ग्रुप ट्यूटोरियल टीचिंग होती है, मतलब ग्रुप में बनाकर। मैं भी यही टीचिंग मेथड अपनाती हूँ मोस्टली, मैं बच्चों का ग्रुपिंग कर देती हूँ, जिसके अंदर ऐसा नहीं है कि मैं इंटेलिजेंट बच्चे डालती हूँ, मैं डालती हूँ एक इंटेलिजेंट बच्चा, एक उससे कम, और बाकी सारे उसमें जो नीचे होते हैं, जिन्हें याद करने में कठिनाइयाँ होती हैं, कॉपी कंप्लीट करने में कठिनाइयाँ होती हैं। तो जो ये मेन हेड है ये इन सब पे निगरानी रखता है, इनकी हेल्प करता है। उसके बाद सब हेड होता है जो उनको हेल्प करने में आ, मतलब अपने मेन हेड को हेल्प करने में सहायता करता है इन सभी की। तो इस तरीके से ग्रुप ट्यूटोरियल टीचिंग आप कर सकते हैं। व्यक्तिगत ट्यूटोरियल टीचिंग या इंडिविजुअल ट्यूटोरियल टीचिंग, आपको पता है कि आपकी क्लास में कौन बहुत ज़्यादा इंटेलिजेंट है और कौन थोड़ा वीक है, तो आप है ना वहाँ पर उस बच्चे को ऐसा नहीं है उसका उदाहरण देना है, नहीं, उसको है ना उसकी कठिनाइयाँ और उसकी जो कमजोरियाँ हैं उनको बोलना है कि कोई बात नहीं, कोई बड़ी बात नहीं है, ये जो कठिनाई है बहुत छोटी सी चीज़ है, बहुत ईजीली हम इसको सॉल्व कर सकते हैं। उसको उसमें प्रोत्साहित करना है, उसके मन को और उसके दिमाग को शांत करते हुए उसको बढ़ावा देना है कि तू ये कर सकता है या आप ये कर सकते हो, ठीक है। फिर है पर्यवेक्षित ट्यूटोरियल यानी सुपरवाइज्ड ट्यूटोरियल। इसके अंदर क्या होता है, जो शिक्षण होता है वो संस्था के अंतर्गत, मतलब जो संस्था है जैसे स्कूल है उसके अंदर क्या है, एक सुपरवाइज़र रख देता है हमारा ऊपर, मीन्स कोऑर्डिनेटर, ठीक है, जो जिससे हम अपनी कठिनाइयाँ बता सकते हैं, मुझे ये प्रॉब्लम हो रही है, मैं ये नहीं कर पा रहा हूँ या कर पा रही हूँ, और वो क्या है उन चीज़ों का सॉल्यूशन ढूंढता है और हमें हमारी मदद करता है उन चीज़ों में। बट ऐसा बहुत कम होता है, बहुत कम संस्थाओं में ऐसा होता है, ठीक है। जितनी भी कमजोरियाँ हैं, जितनी कठिनाइयाँ हैं, उन सभी को दूर करने का काम वो जो सुपरवाइज़र है वो करता है। दूसरा है ट्यूटोरियल शिक्षण, यानी ट्यूटोरियल शिक्षण के अंदर तीन है, समूहगत, व्यक्तिगत और प्रेय शिक्षण। यह अभी तो आया था सारा, ये सारे ही तो इसी में दोबारा से दे दिया है यहाँ पे।
ठीक है, फिर है स्वयं अनुदेश शिक्षण यानी सेल्फ इंस्ट्रक्शनल, मतलब खुद को इंस्ट्रक्शन देते हुए। जैसे मैं एक टीचर हूँ, मैं अपने आप को इंस्ट्रक्शन दूंगी कि कल मुझे ये ये पढ़ाना है और इसमें ये ये त्रुटियाँ मेरी हो रही हैं, ये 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 कमियाँ मेरी हो रही हैं, और उनको मैं पढ़ लिख कर अपने अच्छे से करूँ, अपनी सामग्रियाँ लेके जाऊँ, अपने एक्स्ट्रा काम करूँ और फिर उसके बाद उसको पढ़ाऊँ। तो ऑलमोस्ट सब कुछ सेम है भाई, कुछ भी अलग नहीं है। अनौपचारिक शिक्षण यानी इन इनफॉर्मल, ठीक है, इसके अंदर सब कुछ आपके समाज, संस्कृति, कार्यक्रम, उन सभी से भेद लेकर आपके समाज में जितने भी विज्ञान क्लब का संगठन है, हिंदी सम जो संग्रहालय हैं उनके अंदर वस्तुओं का संग्रह करना और ये सारी चीज़ें इनऑफिशियल है, एक तरीके से प्राइवेट लाइब्रेरी की तरह आप इसको ले सकते हैं। निदानात्मक परीक्षण एवं उपचारात्मक शिक्षण में संबंध, क्या रिलेशनशिप है आपकी, तो भाई देख लो, आप जब तक डायग्नोस्टिक टेस्टिंग नहीं करोगे तो Remedial टेस्टिंग नहीं कर सकते। ये दोनों एक दूसरे पर निर्भर करती हैं, जब तक एक नहीं होगी तो दूसरी अपने आप नहीं होगी, और दूसरी आप कर ही नहीं सकते जब आप पहले ही नहीं करोगे। ठीक है, आजकल आप सभी को पता है प्राणिक जो उपलब्धि परीक्षण है उसके द्वारा उनके तथ्यों जितना भी ज्ञान है उनको मापा जाता है और उनकी कमियों को बताया जाता है डायग्नोस्टिक टेस्ट यानी उपलब्धि परीक्षण के द्वारा। अब इन दोनों में क्या है अंतर, अंतर आप लोग देख लीजिए। जो उपलब्धि परीक्षण है उसके द्वारा यह ज्ञान किया जा, यह ज्ञात किया जाता है कि जो छात्र है वो किस विषय में कितना योग्य है, ठीक है। और जो आपका निदानात्मक परीक्षण है उसके अंदर क्या किया जाता है, इसके अंदर जो कारक है उसकी खोज की जाती है, किस कारण से विषय में कोई भी छात्र जो है वो क्यों अपेक्षित नहीं है, मीन्स क्या कमजोरियाँ आ रही हैं और उसका कारण क्या है, ये पता लगाया जाता है। परीक्षा एवं शिक्षण की आगे की क्रियाएं जितनी होती हैं बालक की वो कुल अंकों का आधार है, जैसे चयन करना, नियोजन करना, ये सारी चीज़ें, वर्गीकरण करना। सामान्य इस प्रकार के परीक्षणों के द्वारा विद्यार्थियों के अंदर अंक का विशेष करके अध्यापक उपचारित, मतलब इसमें अंक लिए जाएंगे और इसमें अंक नहीं लिए जाएंगे। इस परीक्षणों का विषय क्षेत्र व्यापक है और इनका व्यापक नहीं है, सीमित है। ठीक है, इस प्रकार के प्रमाणित परीक्षणों में अंकों का प्रयोग किया जाता है। प्रतिमान उपलब्धि परीक्षण, प्रतिमान इसमें मतलब नंबर यूज करे जाएंगे और इसमें क्या करे जाएगा, राष्ट्रीय प्रतिमान स्थापना करी जाती है और इसके अंदर त्रुटियों का वर्गीकरण किया जाता है और उन्हें पता लगाया जाता है। इन परीक्षणों में सात स्तंभक का क्रम तुल्य होता है, ये समझ नहीं आया, ठीक है। इस परीक्षण को कक्षा के प्रत्येक विद्यार्थी दो को दे सकते हैं। ये जो है ये सभी विद्यार्थियों के लिए है और ये परीक्षण केवल उन्हीं विद्यार्थियों को लिए होता है जिनको कठिनाइयाँ होती हैं, ठीक है। ये तो सब दे सकते हैं भाई, ये वाला, और ये सब नहीं दे सकते, मीन्स वही देंगे जिनको किसी ना किसी चीज़ में कठिनाई हो रही है। ये परीक्षण सरल से आके जाता है, सरलता से आका जाता है और प्राप्त अंक व्यापक आसान होते हैं और मतलब इजी होता है बहुत ज़्यादा और कम समय में हो जाता है। और इस परीक्षण के अंदर अपेक्षा का अधिक समय लगता है और इसके जो अंक हैं वो व्यापक होते हैं और अधिक कठिन होता है। तो ये था आपका पूरा इम्पोर्टेंट क्वेश्चन और उसको detail wise. So please do like, share and subscribe my channel. Have a great day, take care.